हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है WordPress के इस नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों, अभी तक की जितनी भी वीडियोस हैं अगर वो नहीं देखी हैं और पहली बार चैनल पर आ रहे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाकर वो सारी वीडियोस देख लो ताकि आपको सारी चीज़ें शुरू से समझ में आ सके। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपना पहला पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं और उस पोस्ट को पब्लिश कर सकते हैं और उसमें क्या-क्या ऑप्शन आपको मिलते हैं। देखिए, पोस्ट का मतलब है कोई भी ब्लॉग, कोई भी आर्टिकल जो कि आप पब्लिश करना चाहते हैं अपनी वेबसाइट पर, ताकि जो आपके यूज़र हैं या विजिटर हैं वो उसको पढ़ सकें। देखिए, उसके लिए करना क्या होगा, सबसे पहले आपको आना होगा अपने डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आकर आपको जाना होगा पोस्ट में। यहाँ पर देखिए आपको चार ऑप्शन दिख रहे हैं। चार ऑप्शन में पहला ऑप्शन है ऑल पोस्ट, जितनी भी पोस्ट आपने अगर क्रिएट की हुई है वो सारी यहाँ दिखेगी। नई पोस्ट को क्रिएट करने के लिए आपको क्लिक करना होगा ऐड न्यू पर। ऐड न्यू पर आप क्लिक कीजिए। ऐड न्यू पर क्लिक करने के बाद आपके पास बाय डिफ़ॉल्ट कुछ ऐसी स्क्रीन आएगी, इसको हम बोलते हैं WordPress का एडिटर। ठीक है, अगर आप मैंने आप में से किसी ने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे या वर्ड पे काम किया हुआ है तो आपको कुछ सिमिलर ऑप्शन ही यहाँ पर मिलेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमें डालना क्या होता है, सबसे पहले हमें टाइटल डालना होता है किसी भी ब्लॉग का कि हेडिंग जो है वो क्या है, ब्लॉग किस बारे में, उसको पढ़कर ये पता चलता है। देखिए, मान लेते हैं कि हम वर्ड उसका टाइटल दे रहे हैं ब्लॉग का, how to learn WordPress easily. ठीक है दोस्तों, ये हम एक टाइटल दे रहे हैं WordPress का ब्लॉग बनाने के लिए, ब्लॉग का टाइटल दे रहे हैं हम लोग। तो ये हो गए उसकी हेडिंग। सबसे पहला ऑप्शन आप देख सकते हैं, जो भी आप हेडिंग देंगे वो यहाँ पर आपको डालनी है। दूसरा, अब जो डिस्क्रिप्शन आप, यानी जो कंटेंट उसके अंदर डालना है आपको, जो डिस्क्रिप्शन डालना है वो आपको डालना है यहाँ पर इसके नीचे। यहाँ पर मैंने क्लिक किया। अभी के लिए हम कुछ डमी डेटा ले लेते हैं, डमी डेटा ले लेते हैं हम। आप अपना जो कंटेंट है उसको यूज़ कीजिएगा। हम यहाँ पर डमी डेटा को पेस्ट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर ही डेटा पेस्ट हो गया। आप इसमें कितना भी डेटा डाल सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है, आप इसमें कितना ही डेटा डाल सकते हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ डेटा डल गया। अब इस पर्टिकुलर जो डेटा आपने डाला है या कंटेंट डाला है, इसमें क्या-क्या ऑप्शन आपको मिलते हैं उसकी बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस दिख रहे होंगे ऊपर। ठीक है, तो अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज़ किया है तो आपको ये ऑप्शन सिमिलर दिखेंगे। अगर आपको किसी वर्ड को बोल्ड करना है, किसी वर्ड को बोल्ड करना है तो इसको देखिए बोल्ड का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक कीजिए, ये देखिए बोल्ड हो गया। ठीक है दोस्तों, अगर किसी वर्ड को इटैलिक यानी थोड़ा कह सकते हैं टिल्ट करना है तो देखिए टिल्ट हो गया। ठीक है, अलाइनमेंट चेंज करना है, ठीक है, अगर इस पूरे टेक्स्ट को आपको लेफ्ट अलाइन की जगह मिडिल अलाइन करना है, सेंटर में कर दीजिए, या राइट अलाइन करना है तो राइट में कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा भी यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं, ये क्या है धीरे धीरे हम बात करेंगे। ठीक है, यहाँ पर भी आप कुछ ऑप्शन देख रहे हैं, कॉपी करने का, duplicate, you know before, insert, इस तरह से कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं। हम धीरे धीरे इनका बात करेंगे। अभी सिर्फ हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि पहला ब्लॉग पब्लिश करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। इसको लेफ्ट में कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये हो गया टेक्स्ट कंटेंट, यानी आपने टेक्स्ट डाल दिया। अब आप यहाँ इमेज भी डाल सकते हैं, इसमें आप इमेज भी डाल सकते हैं। कैसे? देखिए यहाँ पर आपको ये आप डाल दिया, इसके बाद आप देखिए यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, एक इमेज भी डाल सकते हैं। तो इमेज के लिए इस पर क्लिक कीजिए, ये देखिए लेफ्ट साइड में ऑप्शन आ रहे हैं क्या क्या आपको डालना है। तो जैसे इमेज हमें डालना है, इमेज के लिए देखिए ये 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 रहा ऑप्शन, इमेज को क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ से जब ये ऑप्शन आपके पास आ गया तो आपको इमेज कौन सी चूज करनी है वो आप चूज करके यहाँ पर डाल सकते हैं। अपलोड कीजिए और उस इमेज को अपलोड कर दीजिए जो आपको डालनी है। जैसे हमने ये इमेज डाउनलोड करके रखी है, इसको हम अपलोड करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इमेज अपलोड हो रही है, यहाँ पे ये इमेज अपलोड हो चुकी है। इसके नीचे आप इसका इमेज का कोई नाम देना चाहते हैं तो नाम दे सकते हैं, जैसे नेचर इमेज, ठीक है। अभी सिर्फ मैं एक डमी कंटेंट लेके चल रहा हूँ, आपको पूरा कंटेंट जो है वो रिलेवेंट रखना है, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन दिख रहे हैं राइट में, आप इसको एज इट इज़ रहना चाहते रखना चाहते हैं इमेज को, या फिर इसको थोड़ा राउंड शेप में रखना चाहते हैं, ये आपकी मर्जी है, आप कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। डिफ़ॉल्ट टाइप राउंडेड रखना चाहते हैं या डिफ़ॉल्ट में रहना चाहते हैं या फिर नॉट सेट, जो भी आप चूज़ करना चाहें। इमेज सेटिंग में कुछ ऑप्शन है, ए एल टी टेक्स्ट, ये सब क्या होते हैं ये आप आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। तो आपने इमेज डाल दी, इमेज के बाद भी आप, आप कंटेंट डाल सकते हैं। देखिए अब इसके नीचे मुझे कंटेंट डालना है तो यहाँ देखिए प्लस का आइकन दिख रहा है, यहाँ क्लिक कर सकते हो या फिर यहाँ क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद क्या डालना है आपको, पैराग्राफ डालना है, पैराग्राफ पे क्लिक कीजिए। वापस हमारा जो डमी कंटेंट है वो डाल देते हैं, आपको अपना एक्चुअल कंटेंट यूज़ करना है। देखिए अब ये कैसा लग रहा है, यहाँ पर आ रही है हेडिंग, यहाँ पर आ रहा है थोड़ा सा टेक्स्ट, फिर आ रही है एक अच्छी सी इमेज, फिर आ रहा है टेक्स्ट, ठीक है। इसी तरह से आप कितना भी इसमें कंटेंट डाल सकते हैं। तो ये हुआ इसका पहला पार्ट। अब बात करते हैं कि इसको पब्लिश करना है। पब्लिश करने से पहले हमें इसकी एक फीचर्ड इमेज डालनी है। फीचर्ड इमेज क्या होता है दोस्तों, जब भी आप कोई ब्लॉग देखते हैं तो सबसे पहले उस ब्लॉग की एक इमेज देखते हैं आप, जो बाय डिफॉल्ट आपको थंबनेल इमेज कह सकते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल के लिए मैं आपको एक website पे ले चलता हूँ, ठीक है। तो एक ये website है, ठीक है, कोई भी रैंडम website आप ले सकते हैं। इसके ब्लॉग पार्ट पे चलते हैं हम। देखिए यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, ये एक ब्लॉग है। सबसे पहले आपको दिख रही है heading, how to allow users to upload image, upload image. फिर उसके बाद आ रहा है पब्लिशिंग डेट। फिर ये जो इमेज आ रही है दोस्तों, इसको बोलते हैं फीचर्ड इमेज। इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, फीचर्ड इमेज। और ये जो कंटेंट आ रहा है इसको बोलते हैं समरी, ठीक है, कि छोटा कंटेंट है, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, इसको हम समरी भी बोल सकते हैं, ठीक है। अगर मैं इस पर फिर अब क्लिक करूंगा या रीड मोर पे क्लिक करूंगा तब जाके ये पूरा का पूरा ब्लॉग जो है वो मेरे सामने खुल के आ जाएगा। ये देखिए अब जो भी कंटेंट इसमें लिखा हुआ है वो सब दिख रहा है। तो जो फीचर्ड इमेज है उसको कैसे ऐड करते हैं, वापस आते हैं। यहाँ पे देखिए आप जाएंगे पोस्ट में, Post में आपको नीचे मिलेगा एक ऑप्शन फीचर्ड इमेज, ये दोस्तों दिख रहा है, फीचर्ड इमेज पे क्लिक कीजिए, सेट फीचर्ड इमेज पे क्लिक कीजिए और जो आपने इमेज चूज की हुई है उसको अपलोड कर दीजिए। देखिए यहाँ पर अपलोड हो रही है। अपलोड होने के बाद इसको as a set featured image पे क्लिक कीजिए। अब ये जो इमेज है वो आपको फीचर्ड इमेज की तरह काम करेगी, यानी यूजर को सबसे पहले ये इमेज दिखेगी, हेडिंग दिखेगा। अब थर्ड बात करते हैं शॉर्ट डिस्क्रिप्शन की। शॉर्ट डिस्क्रिप्शन को हम दूसरे लैंग्वेज में बोलते हैं एक्सरप। यहाँ पे आप अपना डाल सकते हैं शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। तो हम ये डालते हैं दिस, एक अलग करने के लिए कि ये थोड़ा अलग दिखे, दिस इज शॉर्ट डिस्क्रिप्शन. ठीक है दोस्तों, इतना ही डालते हैं, आप कितना भी डाल सकते हैं शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। आई थिंक चार या पांच लाइन से ज़्यादा मत डालिए। ठीक है दोस्तों, बाकी क्या क्या ऑप्शन है वो बात करेंगे अपकमिंग वीडियोस में। अब तीन चीज़ें या चार चीज़ें, हेडिंग, आपका कंटेंट, आपके उसके अंदर की इमेज और फीचर्ड इमेज, ये सारी चीज़ें डालने के बाद अब आपको इसको पब्लिश करना है। पब्लिश करने के लिए देखिए यहाँ पर बटन आपको दिख रहा है ऊपर, ठीक है। अब आपको अगर अभी पब्लिश करना है इमीडिएटली तो आप इमीडिएटली पब्लिश कर सकते हैं, या आपको अगर बाद में पब्लिश करना है तो आप बाद में भी पब्लिश कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं अभी ही पब्लिश करता हूँ। पब्लिश पे क्लिक कीजिए, ये देखिए ऑप्शन दिख रहा है इमीडिएटली। यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं कि आज नहीं करना, दो दिन बाद करना है, वो चीज़ आप कर सकते हैं। विजिबिलिटी सबको दिखे, प्राइवेट रहे या पासवर्ड प्रोटेक्टेड, हम अभी पब्लिक रहने देते हैं और अगेन इस पर क्लिक करते हैं। देखिए ये क्या दिखा रहा है, पोस्ट पब्लिश। नीचे देखिए एक पॉपअप आया, पोस्ट पब्लिश्ड। पहले हमारी website पे कुछ नहीं था, अभी आप देख सकते हैं। अगर मैं इस website पे आता हूँ learn with my online master dot co dot in, अभी कुछ भी नहीं है। हमने जो पोस्ट है उसको पब्लिश कर दिया है। अब हम इसको रिफ्रेश करते हैं website को। हमने रिफ्रेश किया, ये देखिए रिफ्रेश करते ही ये पोस्ट हमारे सामने विजिबल हो गया, देख सकते हैं। अब इसमें क्या क्या दिख रहा है मुझे, ये जो इमेज थी वो फीचर्ड इमेज थी, आपको याद होगा फीचर्ड इमेज हमने सेट की थी। ये जो है वो हेडिंग है। यहाँ पर देखिए एक एन कैटेगराइज यूजर का, राइटर का नाम आ रहा है, ठीक है। हमने कोई कैटेगरी सेलेक्ट नहीं किया, अपकमिंग वीडियोस में देखेंगे। और ये जो शॉर्ट डिस्क्रिप्शन था आप देख सकते हैं, ये दिख रहा है, ठीक है। तो ये यूजर को सबसे पहले दिखेगा, फिर आप चाहे तो इमेज पे क्लिक कर सकते हैं, चाहे तो हेडिंग पे क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपको बाकी का कंटेंट जो है वो दिखना शुरू होगा। देखिए दोस्तों, ये दिख रहा है आपको, ये तो थी हमारी फीचर्ड इमेज, ठीक है। उसके बाद फीचर्ड इमेज के बाद ये देखिए ये कंटेंट आया, ये अंदर की जो इमेज हमने डाली थी उसका जो कैप्शन डाला था नेचर इमेज वो आ गया, फिर अगेन कंटेंट आ गया। अब एज ए यूजर आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। कुछ भी आपने लिखा, कमेंट किया, पोस्ट कमेंट, तो ये कमेंट यहाँ पे शो होने लग जाएगा। देखिए यूजर का नाम आ गया, पोस्ट कमेंट आ गया, यहाँ पे दिखने लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें, ये आपको अवतार सेट करना है तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, ऊपर आई बटन में आपको लिंक दिख रहा होगा, उस पर जाकर ये अवतार सेट कर सकते हैं। और ये कमेंटिंग से रिलेटेड जो भी डिस्कशन से रिलेटेड वीडियोज़ हैं कि कमेंट को कैसे सेट करना है, वो भी मैंने बना रखी है। तो अगर आपने नहीं देखी है तो आई बटन पर जाकर देख सकते हैं, उससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि इस चीज़ को कैसे कस्टमाइज किया जाता है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, कैसे आपका पहला पोस्ट आपको पब्लिश करना है वो समझ में आया होगा। कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है या क्वेश्चन आपको दिमाग में आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसी तरह की वीडियोस में लेके आता रहता हूँ आपके लिए। और जो भी आपके दोस्त हैं जो WordPress सीखना चाहते हैं या अपनी website बनाना चाहते हैं, इसको skill सीखना चाहते हैं, उनके साथ ये वीडियो शेयर करो सो that वो भी इस चीज़ को सीख सकें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.